हर शिव भक्त शिव की पूजा, भक्ति, आराधना और ध्यान में मग्न रहता है। आज srimandir की ओर से खास प्रस्तुति के माध्यम से हम आपको ॐ नमः शिवाय, उसके अर्थ और उसके महत्व से रूबरू कराएंगे। इस पावन अवसर पर srimandir के माध्यम से हम आपको एक ऐसे मंत्र के बारे में बता रहे हैं जिसका जाप और ध्यान तो कई लोग करते हैं, लेकिन उन्हें इसके बारे में शायद ही पता हो। हम बात कर रहे हैं भगवान शिव के सबसे सरल लेकिन सबसे शक्तिशाली मंत्र ॐ नमः शिवाय की। कहते हैं कि इस सृष्टि की शुरुआत सदाशिव से होती है, जिनका ना आदि है और ना अंत। साथ ही उनकी महिमा और भक्ति का वर्णन ठीक वैसा ही माना जाएगा जैसे कि सूर्य को दीपक दिखाना। ॐ नमः शिवाय मंत्र अपने आप में एक संपूर्ण शास्त्र है, एक साधना पथ है। भगवान महादेव शिव की संपूर्ण साधना पद्धति इस पावन मंत्र में समाहित है। इस प्रभावशाली मंत्र में 3 शब्द सम्मिलित हैं और हर एक शब्द अपने आप में परिपूर्ण और महत्वपूर्ण है। इस मंत्र की शुरुआत होती है ओम से। साधना की सर्व सिद्धि के लिए जिस पहले शब्द की आवश्यकता है वो है ओम। ओम के जाप से अधोमुखी बुद्धि ऊर्ध्वमुखी बनती है। इससे इच्छा की पूर्ति ही नहीं बल्कि इसका अभाव भी हो जाता है, और जिसमें इच्छा का अभाव है वो जगत का सम्राट है। ओम शब्द 3 ध्वनियों से बना हुआ है, अ, उ, म। इन तीनों ध्वनियों का अर्थ उपनिषद में भी आता है। अ मतलब अकार, जो ब्रह्मा का वाचक है। उ मतलब ओंकार, जो कि विष्णु का वाचक है, और म मतलब मकार, जो शंकर का वाचक माना जाता है। जब साधक ध्यान की गहनता अवस्था में पहुंचते हैं तो उन्हें सिर्फ एक ऐसी ध्वनि सुनाई देती है और वो है ओम। ये अनादि और अनंत तथा निर्वाण या मोक्ष की अवस्था का प्रतीक है। इस मंत्र का जप करने से कुंडलिनी के सारे चक्र एक साथ जागृत होने लगते हैं। इसके बाद आते हैं शेष 2 शब्द, नमः और शिवाय। नमः शिवाय का अर्थ है शिव को नमस्कार या सबका मंगल करने वाले को नमस्कार। इसे शिव पंचाक्षर मंत्र या पंचाक्षर मंत्र के रूप में भी जाना जाता है, जिसका अर्थ है 5 अक्षर वाला मंत्र। ये भगवान शिव को समर्पित है। ये मंत्र श्री रुद्रम चमकम और रुद्राध्यायी में न, मह, शि, वा और य के रूप में प्रकट होता है। इसमें न ध्वनि पृथ्वी का प्रतिनिधित्व करता है, मह ध्वनि पानी का, शी ध्वनि अग्नि का, वा ध्वनि प्राणिक या प्राण वायु का और य ध्वनि आकाश का प्रतिनिधित्व करता है। इन शब्दों के संपूर्ण अर्थ के अनुसार संपूर्ण पृथ्वी पर फैली हुई चेतना या ऊर्जा एक ही शिव है। इस प्रकार से ॐ नमः शिवाय मंत्र संपूर्ण होता है।
इस मंत्र का जाप करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। आनंद और निर्वाण दोनों देने वाला है ये मंत्र। जो इस मंत्र को निरंतर मन में धारण करता है वो भी शीघ्र ही शिव स्वरूप बन जाता है। अक्सर लोगों के मन में प्रश्न उठता है कि इस मंत्र का जप या ध्यान कब करना चाहिए, तो हम आपको बता दें कि वेदों और पुराणों में इस अद्भुत मंत्र का जाप करने का कोई निश्चित समय नहीं है। आप जब चाहे पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख करके योग मुद्रा में बैठकर इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। योगी, साधन और तपस्वी पूरी रात जागकर इस मंत्र का ध्यान कर शिव को अपने अंतर्मन में महसूस करते हैं और अपने अंदर अलौकिक ऊर्जा की अनुभूति करते हैं। आप भी इस मंत्र के जरिए भगवान शिव की अनुभूति अपनी आत्मा में कर सकते हैं। srimandir की इस खास प्रस्तुति के माध्यम से आज आपने जाना ॐ नमः शिवाय के अर्थ को। भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ हम लेते हैं आपसे इजाजत। ॐ नमः शिवाय।